आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल BagiyaKiMehak. मैं मधु आप सभी को नमस्कार करती हूँ। आज मैंने ऑनलाइन शॉपिंग से एक तो COCOPEAT ब्रिक मंगवाई है और कुछ मैंने वेजिटेबल्स के सीड मंगवाए हैं। तो आपने अगर मेरी पिछली वीडियो फ्लावरिंग प्लांट्स पे देखी होगी जिसमें गजेनिया, पिटूनिया और आइस प्लांट हैं, उसमें आपने फ्लावर का साइज़ देखा होगा कि बहुत बड़ा है, कलर भी ब्राइट है और उसमें एक प्लांट पर हर रंग के, हर कलर के फ्लावर आए हुए हैं। तो ये मेरी सीड्स की जो जर्मिनेशन हुई थी वो भी हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हुई थी, यानी मेरे पास प्लांट्स इतने बन गए थे कि मेरे पास पोट कम पड़ गए थे। जो मैंने फ्लावरिंग सीड्स मंगवाए थे और अब जो ये मैंने COCOPEAT की ब्रिक मंगवाई है, ये सभी मैंने सुमंत शर्मा से ऑनलाइन मंगवाई है। इनका कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो और गार्डनिंग से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं वहाँ उनसे मंगवा सकते हो। COCOPEAT, vermi compost, pesticide, fertiliser कुछ भी आप इनसे मंगवा सकते हो। मुझे इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी मिलती है और प्राइस भी रिजनेबल होते हैं। तो चलिए अब इस ब्रिक से हम COCOPEAT बनाते हैं, तो इसके यूज़ भी बताएँगे आपको। इससे पहले मैं आपको वो सीड्स दिखा रही हूँ जो मैंने ऑनलाइन सुमंत शर्मा से मंगवाए हैं। ये सारे हाइब्रिड हैं जो कि पोट में भी अच्छे से चल जाएँगे, नहीं तो कुछ कबाड़ से जुगाड़ लगाएँगे। जैसे मैंने टमाटर का प्लांट सिंक में लगाया हुआ है और बहुत सारे उसमें टमाटर भी लगे हुए हैं। जब मैं उनकी हार्वेस्टिंग करूँगी तो आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। अब ब्रिक को एक बड़े बर्तन में पानी डालकर भिगो दें। तो इसको अच्छी तरह भिगोना है। ये देखिए अब अभी थोड़ा सा ही टाइम हुआ है, मेरी मुश्किल से हाफ मिनट ही हुआ है और ये पूरी तरह इसने मॉइस्चर खींच लिया और ये देखना ढीली पड़नी शुरू हो गई है, सॉफ्ट हो गई है। तो इससे पता चलता है कि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये देखिए थोड़ा सा हिलाने से ही ये गिर रही है नीचे। इसमें पानी अभी और डालेंगे, ये पूरी तरह भीग जानी चाहिए। पानी में इसको पूरी तरह डुबोना है और इसे पाँच छः घंटे के लिए भिगो देना अच्छी तरह। और फिर इसको पूरा निचोड़ निचोड़ के आपने दबा दबा के इसको बाहर निकाल देना है और किसी बैग में आपको इकट्ठा कर लेना है। अब इससे हम देखते हैं कि इसके बेनिफिट क्या हैं। सबसे पहला बेनिफिट तो यह है कि गर्मियों में मिट्टी जल्दी सूख जाती है, तो प्लांट की मिट्टी जल्दी ना सूखे इसके लिए इसको डालना बहुत अच्छा रहता है, जिससे ये मॉइस्चर को होल्ड रखती है।
दूसरा बेनिफिट ये है कि आप जब सीडलिंग लगाते हो तो डायरेक्ट इसी में ही आप उसको लगा सकते हो, अच्छे से सीडलिंग चलेगी आपकी। तीसरा बेनिफिट इसका ये है कि ये पोट को हल्का बनाता है। कई बार आपने जब कोई प्लांटर हैंगिंग बनाना हो तो आप उसका वेट कम करने के लिए इसको सिक्सटी परसेंट तक डाल सकते हो। और चौथा बेनिफिट ये है कि जब भी आप इसको बनाते हो तो ये ख़राब तो होती नहीं, आप इसको कितने टाइम तक रख सकते हो और जब इसको यूज़ करना हो कर सकते हो। ये जो COCOPEAT की ब्रिक है ये पाँच गुना तक एक्सपेंड हो जाती है। जैसे अगर आप वन के जी की ब्रिक है तो ये फाइव के जी तक हो जाती है। अब देखिए मैंने भिगो दी पाँच छः घंटे के लिए, तो जब हम इसको पानी में से निकालेंगे तो इसमें जो इम्प्योरिटीज़ नमक वगैरह होता है वो भी पानी के साथ नीचे ही रह जाता है। तो ये एक अच्छी COCOPEAT तैयार हो जाती है। तो मैं तो आपको सलाह दूंगी कि ब्रिक से ही आप COCOPEAT तैयार करें। देखिए एक अच्छी COCOPEAT तैयार होगी। तो धन्यवाद, फिर मिलेंगे किसी और नए टॉपिक पर। तब तक के लिए नमस्कार।